हेलो बच्चों कैसे हैं आप शब लोग आई होब यौल रो वेल इन फाइन तो बच्चों मैं हूँ तनवीर से रादर समिशन हाई स्कूल से वेलकम टू माई चैनल स्टडी वी तनवीर से तो बच्चों आज हम इस वीडियो के अंदर समाजी विग्यान का पार्ट बारा जिसका नाम है भारत खनीज एवं सक्ति के संसादन यानि भारत के अंदर कौन कौन से खनीज एवं सक्ति के संसादन पाए जाते हैं उसके वीशे में विस्तुर जानकारियम यहां पर प्राप्त करने वाले हैं तो चलिए बच्चों सुरू करते हैं आपे पहला प्रस्तावना बचीजवस्ताइनी जो विकास गाथा में खनीच संसाधनों का बहुत बड़ा योगदान है खनीच प्रकुतिक संसाधन है यानि प्रकुति के द्वारा जो प्राप्त होने वाली चीज़ वस्ते उसे हम संसाधन कहते हैं मनुष्य की विकास यातरा को कई चर्णों में बाड़ दिया गया है जैसे कि पासान यूग, तामरो यूग, काश यूग, लोह यूग, एवं आधुनिक समय अर्थात अनुयूग माना गया है पासान यूग में मनुष्य सिकार के लिए पत्थरों का उपयोग करता था, जो आज आकास्वाने उडियान करने लगा है मतलब पासवाण योग के समय मनुष्य सिकार करने के लिए पत्थर का उपयोग करता था अलेकिन आचे करता आकांसवाणी उडियान करने लगा है मनुष्य यानि इतनी तरक्की हो गई है मनुष्य का खनीजों के साथ प्रगाड एवं पुराना संबन देए प्रगाड यानि बहुत पुराना एकदम जिसको गाड ऐसा खोलना सके ऐसा वरतमान समय में खनीज रास्ट में आर्थिक विकास की रेड़ की हड़ी मानी जाती यूएश एवं रूश खनीज के योग योपयोग के कारण विश्व की महासत्ताय बनी है यानि यूएश यानि अमेरिका जो है वो और साथ ही यहां पर जो रूश जो है वो यूएस और रूश जो है ये दोनों ही खनीज का उपयोग करने के कारण ही विश्व में महासत्ताय बनी है दोनों रास्ट खनीजों के वेविध्य एवं सम्वृद्य से संपन हैं मतलब ये दोनों जो राज जो देश जो हैं ये मतलब खनीज से एकदम पूर्ण रुप से संपन हैं भरे हुए हमारे देश में भी खनीज के विपुल भंडार होने पर भी लंबे समय से गुलामी एवं टक्नीकी ग्यान के अभाव में आर्थिक विकास कम हुआ है यनि हमारा भारत देश जो है भारत देश के अंदर भी खनीज के विशाल भंडार पाए गए हैं साथ ही हमारा जो भारत देश है वो गुलामी और जो अंग्रेजों की चपेट के कारण अर्था दूसरा हम कह सकते हैं जी टक्नीकी ग्यान हमारे कम होने के कारण हमारे देश में आर्थी विकास जो है वो कम हुआ है आगे बच्चों में टॉपिक दिया है आपे खनीच तो खनीच की विस्तुरुत जानकारी हम प्राप्त करेंगे उसके बाद खनीच का वर्गी करण यानि कितने भागों में बाटा गया है वो अभी हम विस्तुरुत यहां पे पढ़ेंगे प्रकुतिक आकारबनी किरियाओं से तयार निश्चित यानि निश्चित राशायनिक सनरचना वाले पदार्थ को खनीच खा जाता दो अच्चों यहां पे हमने खनीच की डेफिनेशन देखें यह प्रकुतिक आकारबनी किरियाओं से यानि प्रकुतिक रूप से बने लेक बने निश्चित राशायनिक सामान गुनी संरचना विशिष्ट अनुरचना वाले ठोस प्रवाही या वायू सरूप में प्रवाही के पदार्तों को खनीच कहा जाता यह दूसरी डेफिनिशन हमने देखी खनीच की यह ठोस सरूप में लोहा मैगनीच सोना चांदी त्यादी खनीच एवं प्रवाही के रूप में पारा पेट्रोलियम एवं वायूस रूप में प्रकुतिक गेस का समाविश होता तो बच्चों यहां पर हमने देख लिया ठोटल हमें जो खनीच जो होते हैं वो तीन तरह से प्राप्त होते हैं यानि ठोस में भी और लिक्वेड में और तुसरा हम गेस में भी यानि तीनों सवरूप में हम क्या करते हैं तीनों अवस्था में हम खनीच को प्राप्त करते हैं उसके नाम में दे दिये कौन-कौन से सवरूप में मिलते हैं कौन-कौन से चीज़े पृत्वी के गर्ब में से किस प्रकार की खनीच मिलेंगे इस उट जाके खनीज कोईला, खनीज तेल, प्रकुतिगेस की प्राप्ति होती है, जबकि स्लेट, संग मरमर, एवं हीरा जो है वो रुपांतरी चटानों से मिलता है, आगे बच्चों हम देखती हैं यहां पर खनीजों का वरगी करन ग, तो बच्चों यहां पर खनीजों का उप्योग किये जाने वाले भीज जैसे कॉन-कॉन से कॉला खनीज, तेल प्रकुटय , दिरिनीय धौरियंONEY। तो यह सब जो है, वह उड़ा उत्पन्न करने के लिए इन खनोज वो By Start इसलिए ऐसे कहा जाता सकती संचालन के लिए उप्योग की जाने वाले खनीज उसके बाद धातु में हहने खनीज के टोडल चार प्रकारिय यहां पे देखते हैं पहला कीमती धातु में खनीज एन कीमती धातु में कौनकों का विष्ट होता है और निकल यह जो हैं वो शामाने उप्योग की जाने वाली निसान जिदूस करते हैं ऐसी खनीज है उसके बाद आगे दिया मिस्ट थातों सरूप में उप्योगी की जाने वाली खनीज तो क्रॉमियम मेगनिश्ट उसके बाद टंग्स्टन यानि वेनोडियम यह जो चार धात वो क्या होगी अधातू होगी तो इसा चूने का पत्थर उसके बाद एसबे स्टॉक उसके बाद अब्रक फ्लोस फ्लोरिस्पार जिपसन यानि चिरोडी और सलफर हीरा तो यह सारे जो ही यह क्या है अधातू में खनीज का खनीज कंद्रिन का समावेश होता है आके टॉप पुल माकान एवं सस्तरों बनाने के लिए इसका व्यापक उप्योग होता है लोह का यह सस्ता मजबुत और टिकाओ भी है अधिकतर रास्टों में सरलता से मिलता है इसका अन्य धातू से मिल जाने पर इसका गोड़ धर्म होने के कारण यह महतोपूर्ण खनीज माना जाता ठीक है तो लोहे का यह बहुत बड़ा बच्चो यहां पर हमारा एक प्रॉफिट है आगे देखते हैं तो लोहा अशुद्ध सरूप में मिलता है इससे कच्ची धातू को सुद्ध करने के लिए कौक एवं चुने के पत्थर के साथ विसाल भट्टी में तपाकर इसे गलाय यह जो आसुद्धातू जो होता है उसे गला कर उस में से कारबन तत्व को दूर के जाता है तब जाके लोहा मिलता जिससे डेली का लोहा भी का जाता है भारत में रहत में सरवय ड् अगला बच्चो धातू दिये हैं पर मैगनेज दिया गया है मैगनेज यह लोहा फॉलाद उद्योग के लिए माथू पुर्धातू माना जाता है किसके लिए लोहा फॉलाद उद्योग के लिए है औंगे वच्चों हमें दिया गया हैं इसका जो यहां पर अपियोग जो हैं ये मोख लोहा लोहे मैंसे फॉलाद बनाने में होता है कि यह यानि इसका मेंडे है लोहे मैंसे फॉलाद बनाने मैं होता ही इसके अन्य Off-Yoo चिनाय मिट्टी के बरतन बनाने में रंगीन इट बनाने में इसका उपयोग होता है मेगनीच के मिसरण में फॉलाद की फटे एवं शरिया मतसलिया जो है वो इस्तिती स्थापकता यहने फ्लेक्सिबिलीटी एवं मजबुताई आती है किसके मेगनीच के मिसरण करने से तोड़ने या पीशने के यंत्रों को बनाने में तथा फॉलाद का उपयोग होता है उडिसा, करनाटक, मद्देपरदेश, महरास्ट, इवं गोवा, इसके मुखे, उत्पातक, राज्य, माने जाते हैं अगला धात्व में दियेगे कौपर, कौपर जो है कह सकते हैं महंगा धात्व एक है जिसे लोग यूज भी करते हैं तांबे का उपयोग आदिकाल से ही किया जा रहा है मनुश को शर्व परतम उपयोग में आई हुई या धात्व ठीक और तांबा इसके मिस्रण होने के गोड के करण इसका महत्व अधिक है इसमें से कलाई मिला कर कासा बना जाता है एवं जस्ता मिलाने से पीतल बनता है यानि कौपर के अंदर अगर जस्ता मिला गो तो पीतल बनेगा अगर कॉपर में अगर कलाई मिलाएंगे तो क्या बनेगा वच्छो कासा बनाया जा सकता है इसके आधिकांसता उप्योग जो है वो बिजली के संसादर बनाने में टेलीफॉन, रेडियो, एवम टेलीविजन, रेफ्रिजेटर, एवम एर कंडिशन इसके आधि सादर बनाने में इसका उप्योग अधिक होता है तो था यह विद्दुद का सुवहाग भी होता है जिसमें विद्दुद धारा जो है वो आसानी से प्रवायत की जा सकती है बहुत बड़ी मातरा में हैं आगे दिया है इसके उपरान जनतुनासक, दवावो, इसपोटक यानि जो इसपोटक पदारत है नि फोणने वाले पदारत जो है वो रंगीन कांज सिके एवम चपाई काम में भी यह उप्योग होता है भारत में तामबे का उप्योग करने वाले मुखे राज जो है जारकन मर्दे प्रदेश एवम रजस्थान है इसके उपरान सिक्की में हम आंदर प्रदेश में भी प्राप्त होता है उत्पदन करने वाले जो राज है यानि कहां कहां से जो है वो तामबे आते हैं बिहार कर कहा जाता है यह धातो अलुमिनियम की कच्छी धातो है सरो परतम 1881 में फ्रांस के लिए बॉक्स के पासे मिली थी बॉक्साइट में से अलुमिनियम प्राप्त किया जाता है इसके विशिश्च गुड के कारण इसका विविद उप्योग है अलुमीन हम जैसे की बारिस किसमें जंग भी लगता है इसके अंदर और हलकी धातों भी होती है लेकिन महेंगी होती है यह वजन में हलकी मजबूट टिकाओ एवम विदुत का सुवाहक जंग परतिरोधक एवम सरलता से पीटा जा सकता है इसका उप्योग ग्रोध्यों के बरतन बिजली के साधन रंग एवम हवाई जहाज को बनाने में अधिक प्रमाण में इसका उप्योग होता है भारत में उडिसा, चतिसगड महरास्ट, जहारखंड, गुजरात में बॉकसाइड मिलता है या खनीच के टकन ट्रेप के भूज तरिये संवरचना वाले परदेश में मिलता है उतराखंड में राची, गुजरात में जामनगर, भावनगर, जूनागड, अम्रेली, सूरत एवम सामरकाटा जिले में से बॉकसाइड जो है यानि अलिमिनियम जो है कची थातू उसकी प्राप्त होती है अगला थातू हमें दिये अब्रक जिसका इंगलिश का नाम है याँ पर कह सकते हैं तो मीका विश्व में भारत जो है अब्रक के उत्पादन में प्रतम इंस्तान रखता है अब्रक, अगनी रोधक एवम विद्दुत का अवाख है अब आख होने से इसका उप्योग बिजली के साधनों को बनाने में किया जाता है यानि कह सकते हैं जिस पर करेंट नहीं लगता हो ऐसी चीज़ जैसे कि बिजली की मोटर, डाइनेमो, रेडियो, टेलीफॉन, मोटर गाड़ी, हवाज, जित्यादी के बनावट में या उप्योगी भारत में भिहार, जारकंड, अंदरपरतेस, अजस्तान, अबरक के उत्पादन के मुख्य, राजें जिसमें जादा अधिक प्रमान में अबरक प्राप्त होता है इसके उपरांत करनाटक पश्य मंगाल तमिलनाडू में से भी अबरक प्रापत होता है भारत में माइक्रो वाइट नामक अबरक का विसाल भंडार मिला है आगे हमें दिया है लीडियानी जिसे सीसा कहते है काँच वगेरा तो सीसे की धातों को गेलेना कहा जाता है यह मुलाय समिलाडी राज्यों में से प्राप्त होता है पश्य मंगाल मद्य परदेश उतर परदेश ओरिचा महारास्ट में घाले सिक्किम जैसे राज्यों में से सीसा जय वो प्राप्त होता है सीसे का उत्पादन यहां पे खुब अधिक प्रमाण में होने के बावजूद यह अधि मिस्टॉन भी कहते हैं चूने का उपयोग जा है वो सेमेंट बनाने में बड़े पहमाने पर इसका उपयोग होता है तद उप्रांत यह लोहा को गलाने में एवं राशानिक उद्योग सोडा एस साबुन रंग राशायन भवन निर्माण साथी कागज एवं चीने के सुधी कर पर इसका उपयोग होता है देश में 70% चूने का उत्पादन करने वाले राशे जो हैं वो जिसमें आंदर परदेश, रजस्तान, मद्य परदेश गुजरात इवं तमिलाडू का समावेश होता है जहां से चूने के पत्थर का 70% यहां पे उत्पादन होता है इन पाच प्रेली एवं खेडा माने जाते हैं बनास काठा मैंसाडा साबर काठा वड़ोद्दरा पंच महल भरूच नर्मदा सूरत भावनगर एवं राजकोट आधी जिलो में से चूने की चटान पाई जाती हैं साथ ही जामनगर जिले में प्राप्त होने वाले चूने के पत्थरों म से 97 प्रसेंट चूने का ततुव मिलता है यान 3 प्रसेंट की कह सकते हैं एक्ष्टा चीज मिलती है खराब चीज है अगला खनीज दे दिया गया सकती है संचालन कह सकते हैं संचालन सकती के खनीज किसी भी देश के आर्थिक विकास की नहीं जो है वो संचालन सकती के खनीज जो है वो महतपोन इस्थान रखते हैं वे रास्ट वे उद्द्योग एवं अर्थ तंत्र को चले यान मतलब यहाँ पे बनाए रखते हैं साथ ही बच्चों क्योंकि अगर किसी की भी आर्थिक सक्ति अगर क्या हो जाए यहाँ पे खराब हो जाए तो वहाँ पे बहुत बड़ा प्रभाव उसको पढ़ सकता है यहनी बच्चों जो संचलन सकती के जो खनीज है अगर वहाँ पे संचलन सकती है खनीज अगर नहीं होंगे तो वहाँ पे उसकी आर्थ तंतर को वो चलन यानि यानि चलाई नहीं रख पाएंगे यानि बिजली की पूर्टी नहीं कर पाएंगे जिससे फिर कारखाने वगेरा सब बंद हो जाएंगे और आर्थिक विवस्ता चौपट हो जाएगे किसी भी देश की संचलन सकती के संसाधनों का अलग-अलग तरह से वरगी करण किया जाता है जैसे के परंपरागत एवम वियापारिक एवम वियापारिक सकती संसाधन कोईला, खनी स्तेल, प्रकुतिक वायो एवं अनू, खनी जे जो हैं वो परमपरागत या व्यापारिक संसादन माने जाते हैं यह पुना अपराप्य सक्ती संसादन भी हैं इन खनी जों का उप्योग कर विद्धुत प्राप्त किया जाता है जिसमें जल उर्जा, जो आपराप्य संसादन माना जा सकता है कि लखडिया कोईला जलाओ लखडी गोबर पेटोलियम वगेरा गोबर के कंड़े जो बिन व्यापारिक सक्ति के संसाधन माने जाते हैं अधवा तो है भी अगला हमें यह आपे दिया कोईला प्राचीन काल में मनुष्य कोईले का उप्योग सक्ति संसाधन के रूप में करता आया है ने पुराने समय से यह प्रश्ण होगा की कोईला पूर्थवी के बूह गर्ब में किस प्रकार बना होगा प्राचीन समय में पूर्थवी पर जंगलों का जो सामराज जो है यह आपे पूर्थवी के गर्ब में होने वाली आंतरिक संचलन किरिया के कारण यह पतियों में से रुपांत्रित होने वाला कोईला बना। लगबग 25 करोड़ वर्स पहले का समय कार्बो निफ्रेश समय अंतराल के रुपमें माना गया। इस दोरान पुर्च वुर्चों का धीरे-धीरे मंध दैयन होने से इंका कार्मन तत्व वाली कोईले में रुपांत्र ह होता गया उसके बाद भाब तंतर की खोज से कोईले का उपयोग बढ़ता गया इससे रेल एवं पानी के जगह में से परी वहन के साधनों का उपयोग सरल बनता गया फिर विद्दुत की खोज से ताप विद्दुत के उतपादन में कोईले का महत्वपूर्ण खनीज बनता गया, कोईले में इसका कुछ उप उत्पादन लिए मीलते है, जैसे कि डामर, अमोनिया गेस, अमोनिया सल्फेट एवं बैंजॉल यानि बैंजॉलिन, उसके बार एवं क्रूड ओयल भी हमें प्राप्त होता है। प्रस्तर चट्टानों में से प्राप्त होता है कार्बन के आधार पर कुल चार प्रकार है गया है कार्बन के तत्व के आधार पर कुल चार प्रकार में उसे बाटा गया है कोईलों को पहला इंत्रेसाइट कोईला तुसरा बिटुमीन कोईला चौथा लिगनाइट कोईला इवं जम्मो कस्मीर है तदमतुरांत उसके उप्रांत कह सकते हैं रजस्थान तमील लाड़ो आशा में गुजरात भी कोईले का उत्पादन करते हैं गुजरात में खनीच कोईले के छेत्रे में कच भरूच महसाना भावनगर इवं सूरत हैं यहां से लिगनाइट कोईला जो वो भूगर्ब में दवे एवं उनका हाइडरोकार्बंस में रुपांतर हो गया यह सवरूप लगबद प्रवाई सवरूप में था आंतरीक संचालनों के प्रेणाम सवरूप उस समय के इसतर धीरे धीरे बो इसतर की और उठने उठते गए वं कुछ समुदर के तल में भारत में 1866 में आसम में तेल के कुएं खोदे गए और 1866 में माकुम आसम में खनीज तेल प्राप्त हुआ इसके उसके बाद भारत में अन्य स्थलों में खनीज तेल के भंडार हमें प्राप्त हुए भारत के खनीज तेल के बंडार में कुल पांच युबागों में भाटा और आखरी राजस्थान के तेल के छेत्र यानि बच्चों हम कह सकते हैं तेल के छेत्र उकुल पांच भागों में बाटा कहा है जिसके अंदर यहां पे हम गुजरात के तेल छेत्र के विशे में अध्यन्द करेंगे सुतंतरा प्राप्ति की बाद यानि आजादी मिलने के बाद 1958 में गुजरात के खेडा जिले में लूडेच में सरुपर्थम खनीश्थेल प्राप्त हुआ इसके बाद अंकलिश्वर, मैसाना, कलोल, नवागाम, कोसंबा, सानंद, अमदाबाद, गांदीनगर, वड़ोदरा, भरूच एवं भावनगर में खनीश्थेल प्राप्त हुआ खनीश्थेल का सुध्यकरण के इस प्रकार होता है भारत में रिफाइनरिया, गुवहाटी, बरोनी, कोईली, कोचीन, चैन्नाई, मतूरा, कॉलकत्ता एवं हल्दिया का समावेश होता है विष्व का सबसे बड़ा खनीश्थेल सुध्यकरण संकूल जो है, वो गुजरात के जामनगर में आया हुआ, यानि दुनिया का सबसे बड़ा खनीश्थेल सुध्यकरण का संकूल है, यानि जहां पर उसका पूरा सब बनाया गया है, कंपनी वगेरा, वो गुजरात के ज जर्मनगर में आया हुआ है तो ये वच्छों एक मार्स सवाल है बहुत ही इंपर्टेंट जो आपको पता होना चाहिए अगला दिया प्रकुतिक गेस हैनी नियचूरल गेस प्रकुतीक है खनीच त ungef के साथ संग में हैं यानि जो जो प्णिस तयल को प्रप्तिक प्रकुतिक म मिलती है यह से सिस्ता एवं पप्रदूसन रहीत उर जाका इस्थरोत होता जैसे लपीजी हो गया और से एवंधे सारी इस हमीज होता है उसकी बाद हमारे देश में सारी प्रकूति और के से बंडार खंभात बेशीन य सल में रजस्तान में प्राप्तुएं, गुजरात का अंकल इश्वर, खनीस्टेल एवं प्रकुति गेस के पंडार वाला छेतर माना जाता है अंकल इश्वर. इस तरह आप कह सकते हैं कि अंकल इश्वर में और भरूच में बहुत सारे इंडर्श्ट्रिज वगेरा आये हुवे हैं खास कर अंकल इ इसके वेकल्प सरू पवन उर्जा, सौर उर्जा, बायोगेस, जवारी उर्जा है वं भूतापी उर्जा का समावेश होता है। ये सभी उर्जा इस तरोद जो हैं वो उर्जा के साथ संसाधन हैं। कुछ लोग इसे अटूट सकती संसाधन के रूप में बताते हैं याने भी परंपरागत उर्जा के साधन। विश्व के देशों में इन छेत्रों में कदम उठाए गए हैं। यूएस, रूस, फ्रांस, कैनेडा, उसका आस्ट्रेलिया, नेदर लेने वम, जापान, आधी देश इस दिसा में अशरकारक रूप से आगे पढ़ रहे हैं। 1981 में उर्जा के अतिरिक्त इस्तरोत आयो कमिशन फॉर एडिसनल सॉर्स ओफ एनरजी यानि C.A.S. केश की रचना की गई गुजरात में गुजरात एनरजी डेवलोपमेंट एजनसी यानि गेडा यहापे गेडा गुजरात उर्जा विकास संस्ता इस दिसा में कार्य करती ह उसके बाद अगला दिया में सॉर्व उर्जा इनरजी सूर्य पूर्थवी सता पर उर्जा का मूल इस्तरोत माना जाता है वो वर्ष दर्मियान अधिक दिन प्रकाशित रहता है नहीं पूर्य वर्ष के दर्मियान जो ज़्यादा दिन प्रकाशित रहने वाले क्या है सूर हीटर का उपयोग पानी को गरम करना वें सोलर पेनल के द्वारा बिजली उत्पन की जाती है गुजरात देश का सरवधिक सौर उर्जा प्राप्त करने वाला राज है यानि गुजरात जो है वो पूरे हमारे भारत देश का सरवधिक सौर उर्जा प्राप्त करने वाला राज गुजरात उर्जा विकास एजंसी यानि गेटा जो है वो वरुदरा के पास 10 टन की छमता वाले शौर शीतागर इस्थापित किया गया है वर्तमान समय में बिजली बिना के गावों में रोट लाइट एवम खेतों में सिचाई एवम टीवी के लिए 100 पैनल्स लगाई गई है गुजरात में भूच के पास मधापर में समुदर के खारे पानी का डिशो लिनेशन यानि इन टिश एज एलिनेशन प्रॉसस जो हperform करने के लिए सौर उज़ा प्लांट लगाई गया है आज जो है वो देश में सौर उढ़जा बचाने वाले उपकरण का उपयोग ये प्रॉसेस को डिश एलिनेशन प्रॉसेस का जाता है अगला पच्छों हमें दिया गया पवन उर्जा पवन उर्जा प्राप्त की जाती है विश्व में भारत में पवन उर्जा प्राप्त करने वाले राज़ों में गुजरात, तमील लाडू, महाराष्ट, अंदर प्रदेस, ओडिशा करनाटग, मद्दे प्रदेस एवं केरल राजों का समावेश होता है गुजरात में जामनगर, तांबा गाउं, लांबा गाउं में एक कच्छ में बांडवी के किनारे विंड़ फार्म जो है वो कारीरत है देव भुमी के द्वार का जामनगर, कच्छ राजकोर्ट, पुरबंदर, आदी जिलों में उचाई पर पहुंच चक्कियां लगा कर विडियो तुर्जा उत्पन्न की जाती है आगला हमें दिया बायो गेस, बायो गेस के उत्पादन में काम, बिना की कुर्शी पदार्त गन्ने का खोई, यह जो चान निकलता है वो अन्यवनश्पती, गोबर यह वो वनशी के मलमुत्र का समावेश होता है बायो गेस के अंदर, इन पदार्तों के सरने से मिथेन जो ह और इसे जलती जादा है, और इसके उप्योग के बाद विसानु जो होते हैं वो बिना की कीमती खाद प्राप्त होता है, इस तरह उर्जा और खाद दोनों प्राप्त किये जा सकते हैं, बायो गेस में से हैं, यह उर्जा प्राप्ती का बिन परंपरागत सकती का संसादन है सौर उर्जा एवं बायोगेस दोनों सकती संसादन भारतिय गाउंवों के परंपरागत सेली को पदल सके ऐसे हैं गराम छेतर के सुचता में वृद्धी होती है और इससे घरे लिए उर्जा में कमी जो है वो दूर हुई है उत्तर प्रदेश गुजराद बायोगेस के उत्पादन में प्रत्थम एवं दूतिय इस्थान है यानि पहला बायोगेस के उत्पादन पहला उत्तर प्रदेश और दूसरा भारत के इंदर इन दो राजों का पहला और दूसरा इस्थान है दूसरा गुजराद का है गुजरात में शिद्पूर के मैथान में सबसे बड़ा आदर्स बायोगेस प्लांट बनाया गया है यह समुदाइक रूप से चलाया जाता है अमदबाद में दस क्रोई तैसील के सदातल एवं बनास काटा के दाती वाड़ में बायोगेस जो है वो कारिरत है तदुप्रांत व्यक्तिकत एवं सामुदाइक सरूप में प्लांट के इस्थापना का उप्योग बढ़ाया जा रहा है हमारे देश के अंदर अगला पाइंट पच्छों में दिया भूत आप पी और जाएने जमीन के इंदर जो गर्माट जो है ताप जो है उसकी और जाएने जियो थर्मल एनरजी पुर्थवी की सता पर पुर्थवी की भूग गर्भी ये और जा गरम फुवारे या गरम पानी के जहरने के सरूप म होती है जिसका उप्योग कर भूतापी उर्जा प्राप्त की जाती है गुजरात में लशुंद्रा उनाई टूवा एवं तुलशी शाम में गरम पानी के जहरने आये हुए इसमें से भूतापी उस्मा उर्जा मिलने की संभावना है अगला दिया जिवारी उर्जा यानि कर मनुष्य ने बिजली प्राप्त करने का प्रेत्न किया जुआर के पाने में सक्ति अधिक होती है इसके साथ टर्बाइन लगा कर विद्धूत सक्ति प्राप्त की जाती है 1910 में फ्रांस में जुआर भाटा की साहिता से बिजली प्राप्त करने की योजना सुरू हुई है भारत में विशाल समुद्री किनारे होने से उर्जा प्राप्ट करने के संभावना बड़ी है गुजरात के कच्छ खंबात की खाड़ी में इस योजना का प्रारंब किया गया मनुष्य जाती के अस्तित्व एवं विकास के लिए खनीज आवशक है मनुष्य को खनीज संभावन के संदरवे में कुछ तत्यों पर विचार करना जरूरी है संभावन किसे कहते हैं खनीज का मित व्याइकता पूर्ण एवं सुयोजित उप्योग अर्थात खनीज का बढ़ाने में प्रियत्न रथ हैं साथ ही निद्याद बढ़ाकर विदेशी मुद्रा प्राप्त करने के लिए खनीजों का अनियंत्रित उप्योग हो रहा इससे खनीज संरक्षण जरूरी बना है अगला पॉइंट गया में खनीज संरक्षण के उपाए यानि खनीज के संर उप्योग होता है जो वेव जो होता है वो रुकेगा नंबर टू पुना चक्र लोहा तामबा अलूमीनियम एमों कर लेके अनुप्योग ये भंडार को पुना उप्योग में लेना उसके बाद तीसरा पॉइंट या खनीज का वेकल्पिक उप्योग अलप मातरा में यानि क गाड़ी वगरा में आती है सेंजी गेस वो चौथा में दिया बिन परमपरागत साधनों का उप्योग जैसे जल, शौर, पवन, बायो गेस एवं बिन परमपरागत साधनों का उप्योग हमें बढाना चाहिए जिससे हम खनीज का संदक्षण कर पाएंगे सिरलता से नमबर फाइव टिकाव विकास यानि पोशन छम परियावरण की गुणवक्ता बनाये रखकर भविश की पीडियों को सुध्य परियावरण की भेट देना एवं परदुसर्ण मुक्त परियावरण प्राप्त करना नमबर शिक्स और आखरी कह सकते हैं खनीज के अनुमानित भंडार निशित हो उसके बाद उसका आयोजन पूर्ण उप्योग हो तो अधिक लंबे समय तक उसका उप्योग कह जा सकता यानि जैसे पैट्रोल डीजल इन सब का भंडार हमें सीमित है तो उनका आयोजन जो है वो आवश्यक है आसा है अब सभी बच्चो को चाप्टर 12 जो है अच्छी से समझ में आ गया होगा बच्चो तो यहां पर सारे जो कोशन आंसर जो है आपको सभी स्टुडेंट्स को अपनी अपनी नोटबुक में क्या करने बच्चो आपको राइट कर लेने हैं पू जानकारी और साथी बच्चो एक इस चैप्टर में सामें साथ किसी भी धातू के विसमें उप्योग पूछ लिए पूछ लिए तो उप्योग आप सभी के याद कर लीजीगा चुनिये का उप्योग और साथी खनीजों का वरगी करन जो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है ठ ठीक है बच्चो तो आशा है आप सभी बच्चों के वीडियो बहुत पसंद आया होगा मिलते हैं अगरे वीडियों तब तक दीजिए तन्विर सर को उजाजा तब तक के लिए बच्चों जय हिन जय भारत